नमो अरहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयरियाणं, नमो उवज्झायाणं, नमो लोये सब साउणम। पंच परमेष्टि भगवंतों की, आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनिराज की। यह हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति हमें अपने आंतरिक विकास की प्रेरणा भी देती है। नीति हमें व्यवसायिक, व्यवहारिक विकास की प्रेरणा भी देती है। तो वहीं नीति हमें पुण्य के विकास की प्रेरणा भी देती है। जो व्यक्ति पुण्य पर आश्रित है, सिर्फ पुण्य पर, वो तो पागल है। ये जो सिर्फ पुरुषार्थ पर आश्रित है वो भी पागल है। कहीं ना कहीं व्यक्ति को पुण्य और पुरुषार्थ दोनों पर आश्रित होना चाहिए। अगर केवल पुण्य पुण्य पर आश्रित हो गया, पुरुषार्थ भूल गया है, तो फेल हो जाएगा। कहीं ना कहीं उसको पुण्य और पुरुषार्थ दोनों पर आश्रित होना पड़ेगा। यहाँ आज की नीति में कह रहे हैं कि जीवन में सुख आपको उतना ही मिलेगा जितना आपका पुण्य होगा। बिना पुण्य के सुख नहीं मिलेगा। तो जितना पुण्य होगा उतना सुख मिलेगा, और आप उससे अधिक सुख की चाह रखोगे तो नहीं मिलेगा। इसलिए पुरुषार्थ अपने पुण्य को बढ़ाने का करो। अगर सुख चाहते हो तो पुण्य बढ़ाने का पुरुषार्थ करो। कारण कार्य व्यवस्था है, हर कार्य के पीछे कुछ ना कुछ कारण अवश्य होता है, तो क्यों ना अपन कारण को देखें। बहुत तेज प्यास लगी हो तो क्या करते हो? पानी पीते हो, रोटी नहीं खाते। बहुत तेज प्यास लगी हो तो लस्सी नहीं पीते, मैंगो शेक नहीं, रूह अफ़ज़ा नहीं पीते, रसना नहीं पीते, आप पानी पीते हो, क्योंकि प्यास तो पानी से मिटती है। तो प्यास मिटाने का कारण पानी। और बहुत तेज भूख लगी हो तो आप भोजन करते हो, पानी नहीं पीते, क्योंकि भूख मिटाने का साधन भोजन। आपको ये बात अपने हृदय में उतार लेना चाहिए कि हर कार्य के पीछे कारण होता है, तो कारण पर भी विचार करना प्रारंभ करना चाहिए। आपके जितने काम बनेंगे पुण्य से बनेंगे, जितने बिगड़ेंगे पाप से बिगड़ेंगे। तो क्यों ना अपन पुण्य के संचय में जोर करके रखें। और वो जो पुण्य है, आचार्य कहते हैं कि उस पुण्य की प्राप्ति के लिए जीव को अ, तीन विशेष कारणों का ध्यान रखना चाहिए। अरहंत, सिद्ध, आचार्य, उपाध्याय और साधुओं के प्रति भक्ति, जो दया के पात्र हैं। ऐसे जीवों के प्रति दया, जिनको दया की आवश्यकता है, ऐसे प्रत्येक प्राणी के प्रति दया का भाव, अनुकंपा। और तीसरा, मन में कलुषता मत लाने देना। कैसी भी परिस्थिति हो, मन दुखी ना हो तो पुण्य का आश्रय नियम से होगा। जितना आप शांत बैठोगे उतना अधिक पुण्य का आश्रय होगा। जितना आप शांत बैठोगे उतने अधिक बुद्धि का विकास होगा। लेकिन वर्तमान की परिप्रेक्ष्य में आप क्या करते हो? शांत नहीं बैठते, चित्त में कलुषता रहती है, संक्लेशता रहती, तो पुण्य का आश्रय हो कैसे? मंदिर आ रहे हो तो टेंशन विकल्प लेकर के आ रहे हो, घर में जा रहे हो तो विकल्प लेकर के जा रहे हो, ऑफिस में जा रहे हो तो विकल्प लेके जा रहे हो, गुरुओं के पास आते हो तो टेंशन लेकर के आते हो। अब आप भरा बर्तन लाते हो गंदा, उसमें अच्छा कैसे भर दे? इसलिए सबसे पहला पुरुषार्थ सुखी जीवन के लिए अपने पुण्य के लिए करना कि आपके जीवन में उतना ही सुख मिलेगा जितना आपके पास पुण्य होगा। लेकिन शांति आपको उतनी ही मिलेगी जितना आपके पास संतोष होगा। सुख चाहिए है तो पुण्य बढ़ाओ और शांति चाहिए तो संतोष बढ़ाओ। सेटिस्फाइड होना चालू कर दो, ठीक है। व्यक्ति को समझाना बंद नहीं करना, समझाना जरूर, लेकिन वो ना समझे तो अपन समझ जाएं कि अपनी ही गलती है कि ऐसे पागलों के बीच आए। पंचम काल में कौन आया है? अपन आए ना। गलती किसकी है? अपनी है कि अपन तो पंचम काल में आए, उसको क्या दोष दें? तब जाके मन में एक सेटिस्फेक्शन आता है, चलो ठीक है यार। क्योंकि एक मन, एक मानवीय प्रवृत्ति है, ह्यूमन टेंडेंसी है कि वो अपनी गलती हो मालूम चल जाए उसको तो शांत बैठ जाता है। मन आपका तब शांत होता है, होता है जब आप अपनी गलती मान लेते हो। तो अपनी गलती मान लो कि अपन ही पंचम काल में आए हैं, अपन ने ही चयन किया ऐसे लोगों के साथ रहने का, तो क्यों अपन संकल्प विकल्प करें। आप कोई चीज़ खरीद करके लाए और खराब निकल गई, कंपनी को तो दोष दोगे ही दोगे आप, लेकिन ये दोष अपने आप को भी देना कि चयन किसने किया कंपनी का। चयन तो अपन ने ही किया ना, तो भोगो, झेलो। कहीं अपन रास्ते से जा रहे थे और किसी ने कहा एक शॉर्टकट है, तो अपन ने निर्णय लिया कि ये अच्छा है। अब वहां रास्ते में कांटे हैं, कंकड़ हैं, कांच है, चुभ रहे हैं, तो अब आप उस व्यक्ति को दोष मत दो। निर्णय रास्ते का किसने किया है? दिगंबर मुनि बने हैं, बुद्धिपूर्वक अपने रास्ते का निर्णय अपन ने किया है, तो फिर अपन दोष दूसरे को कैसे दे सकते हैं? समझाने का हक है, सुधरना ना सुधरना वो उसके ऊपर है। इसलिए जीवन में सुख चाहिए तो पुण्य बढ़ाओ और शांति चाहिए तो संतोष बढ़ाओ। क्योंकि ऐसा कहते हैं कि सुख कर्मों के आश्रित है और शांति संतोष के आश्रित है। सुख को बढ़ाने का पुरुषार्थ करें, सुख की अभिवृद्धि का पुरुषार्थ करें और जैसे आपने सुख की अभिवृद्धि करने के लिए पुण्य को बढ़ा लिया, जीवन में पुण्य फिर सुख ही सुख है ना। एक बार मेहनत है, जीवन भर का सुकून। देखो इस पर्याय में मेहनत कर रहे हैं, आने वाली पर्याय में सुख मिलेगा। और और अच्छी तगड़ी मेहनत कर ली तो सिद्धों वाला सुख मिलेगा। तो मेहनत तो एक बार की है, फिर तो सुख ही सुख है। जैसे कुछ सीजनेबल बिज़नेस होते हैं, रक्षाबंधन का है तो राखी के समय आगे पीछे बहुत मेहनत करते हैं, क्योंकि उनको पता है तीन महीने का व्यापार है, फिर नौ महीने बैठ के खाना है। कुछ लोग भूसे का व्यापार करते हैं, कुछ लोग रुई का करते हैं, कुछ लोग भिन्न भिन्न प्रकार के और भी व्यापार करते हैं जो सीजनेबल होते हैं। तो उनको पता है कि एक बार की मेहनत है। कर्नाटक के लोग बड़े समझदार होते हैं, वो क्या करते हैं कि एक बार की मेहनत है तो नारियल के सुपारी के पेड़ लगाते हैं। एक बार की मेहनत है, फिर वो वृक्ष, कोई वृक्ष 20 साल, कोई 30 साल, कोई 40 साल, और कोई अगर सही पद्धति से लगाए तो 50 साल तक भी फल देते हैं। 50 साल तक। तो मेहनत एक बार की है और फिर भोग अनंत काल का है। ऐसे ही पुण्य कमाने की मेहनत एक बार की, दिन में एक घंटे पुरुषार्थ करो पुण्य कमाने का, फिर पूरे तेईस घंटे सुख पाओ, पूरे जीवन भर सुख पाओ। इसलिए अपने जीवन में पुण्य को बढ़ाएँ। सुख और शांति को बढ़ाने का क्या उपाय है? जीवन में सुख और शांति को बढ़ाने का क्या उपाय है? तो सुख को बढ़ाने का उपाय पुण्य है और शांति को बढ़ाने का उपाय संतोष है। ऐसा विचार करना शेष अपन आगे देखेंगे। भगवान महावीर स्वामी की जय।